नरजी ने भूचा महराज यह कथा किस-किस प्रकार के पापों को समाप्त कर सकती कितने प्रकार के कष्टों को समाप्त कर सकती तो सनकादी कहते हैं ये मानबा पाप कृतस्तु सरवदा सदा दुरार्चार रता भीमार गगार प्रोधाग निदगधा कुटिलास्च कामिना सत्ता है यकेन कलो पुनन्तिते सनकादी कहते हैं ये मानबा पाप कृतस्तु सरवदा जो व्यक्ति जीवन भर पाप में लिप्त रहने वाला हो जीवन भर पाप किया हो और सदा दुराचार रता भीमार गगाह सदा दुराचार के मार्ग पर चलने वाला हो जिसने दुराचार करते करते अत्याचार करते करते पाप करते करते अपना जीवन समाप्त कर दिया हो और मरने के बाद वह भयंकर प्रेत बने तो इस प्रकार के प्रेत की भी मुक्ति करने का साधन श्रिमत भागवत महापुराण बोले महाराज जब यह भागवत की गथा इतने भयंकर प्रेत की मुक्ति कर सकती है तो कोई एकातुदारण भी दे दो और अच्छे से विश्वास हो जाए तो सनकादि कहते हैं अत्रते कीरत इश्यामितिहासं बुरातनम यस्यस्रवन मात्रेन पापगानी प्रजायते तुंग भद्रा तटे पूर्व मभूद पतन मुत्तमं यत्रवर्णा स्वधर्मेणा सत्ते सत्कर्मतत्परा सनकादि कहते हैं नारज जी अत्रते कीरत इश्यामितिहासं बुरातनम आप लोगों के बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है कता समझ में आ रही है ना समझ में आये तो बता देना मैं समझ में आनी चाहिए बेखती कता सुनने के लिए दुआया है हम सुनाने आये हैं और आप सुनने आये हैं तो कता समझ में आनी चाहिए तब तो बैठने का भी लाव है और हमारे सुनाने का भी लाव है मैं प्रयास यही कर रहा हूँ कि जितना सरल हो सके गुरुजनों का जैसा आशिरबाद प्राप्त है गुरुजनों से जो कुछ भी सीखा है बड़ी सरलता से मैं बोलने का प्रयास कर रहा हूँ जो बातें समझ में ना आएं तो कथा के बाद आप पूछ लेना, कोई प्रस्न भी हो तब भी पूछ लेना, तुरंत जवाब नहीं मिले, तो बाद में भी मिल सकता है, लेकिन पूछ लेना, संकोच करके नहीं रहना, कथा समझ में भी आनी जाहिए, ठीक है, सनकादि कहते हैं, अत्रते कीरत यिश्याम इत इतिहास सुनाता हूँ, वो इतिहास कैसा है, बोले यस्य स्रवन मात्रेन पाप हानी प्रजायते, जिसके स्रवन मात्र से हमारे जो पाप हैं, वह सब के सब समात हो जाते हैं, करते हैं महाराज, तुंग भत्रा नाम की नदी के इतठ पर, एक उत्तम नाम का नगर वशा हुआ था, जहां पर सभी वर्ण के, सभी धर्म के लोग रहते थे, और अपना अपना धर्म पालन करते हुए जीवन निर्वाहन करते थे, उन्ही में से, एक बड़ा तेज स्वी ब्राहमर, आत्म देव नाम का ब्राहमर, जो ग्यान में, अपने तपोबल से उसका ऐसा तेज था, कि मानो महराज वो, दूसरे सूर के समाने ही दिखाई पड़ता था, ऐसे श्री आत्म देव जी महराज, बड़े धार्मिक थे, और महराज, उनको कश्ट केबल एक बातका ही रहता था, अच्छे धनाड भी थे, धन बैभव भी था, सब कुछ था, लेकिन उनको कश्ट केबल एक बातका था, कि हमारे कोई संतान नहीं है, आज के समय में संतान का ना होना भी एक बहुत बड़ा पाप है, अभिसाप है, हमारे पितरों का रुष्ट होना है, यह हमें समझना चाह कहीं न कहीं हमारे पितरों की रुष्टता है, हमारे पितर दुखी है, हमारे पितर यदी प्रसंद नहीं है, तो पितर के दुखी होने का सबसे पहले नंबर की पहचान है, कि बंस बृद्धी रुख जाती है, पितर का मतलब समझ रहो ना आप लोग हाँ हमारे पितर यदि हमसे रुष्ट हैं तो उसकी सबसे पहली पहचान है कि हमारे हमारा जो बंस है हमारे बंस की ब्रद्धी नहीं होती है बंस ब्रद्धी रुख जाती है और इन आद्मदेवजी महराज के पास सब कुछ होने के बाद ये विचारे इसी समस्या को लेकर के बड़े परिशान रहते थे कि इनके कोई संतान नहीं है और देखो संतान नहीं होने का प्रभाव इतना कि इनके घर की गाये वह भी बाँजी तुलसी इत्यादिक का कोई पोधा भी लगा दें कितना भी पानी सीचे कितना भी ध्यान रखें वह सूख जाता था बड़े दुखी रहते थे और इनकी पतनी बोले धुंदली देवी आत्म देव जी महराज की पतनी का नाम था धुंदली धुंदली तत्प्रिया श्मर्ता तत्प्रिया धुंदली श्मर्ता दुंदली का मतलब होता है दुंदे लीन है याशा दुंदली दुंद का मतलब होता है कलह जो सदा कलह में लीन रहती है जिसके दिमाग में हमेशा उल्चा सीधा चलता रहता है इसकी उससे उसकी इससे लडाई जगड़ा करने में करवाने में जिसका बड़ा मन लग तो बड़ा आनंद आता हो महराज उसी का नाम है दुन्दिली तो आत्म देव जी महराज की पत्नी का नाम था दुन्दिली देवी आत्म देव जी के सामने तुब है ऐसे रहती थी मानो साक्षात श्री देवी आ गई है श्री देवी मतलब लक्षमी जी हाँ श्री देवी वो एक्टर का नाम नहीं लिया जा रहा है श्री देवी का मतलब है लक्षमी मिया जैसे नारायंड के चरण दवाती भई लक्षमी जी है ना उस प्रकार से वह धुंदली आत्मे देव जी महाराज के सामने रहती थी बड़ी पति पृता अपने आपको दिखाती थी आत्मे देव जी महाराज बड़े दुखी एक दिन ये घर से निकल पड़े कि जब तक मुझे पुत्र की प्राप्ती नहीं होगी तब तक मैं घर में वापस लोट करके नहीं आऊँगा घर से निकल पड़े चलते चलते धूप हो गई नदी के ही किनारे एक ब्रक्ष था ब्रक्ष के नीचे बैठ करके कुछ देर च्छाउँ ले रहे थे उदर से एक महात्मा जी का आगमन हुआ दंडी स्वामी का आगमन हुआ अब संत जो होते हैं वो बड़े दयालू होते हैं कि बाबा गोश्वामी तुलसीदाशी महाराज अपनी सुंदर सेली में क्या कहते हैं आप सभी लोग हम जितनी भी चौपाईयां बोलेंगे आप सभी लोगों को जादा तर वो चौपाईयां पता ही होगी हमें पता है क्योंकि यह जो बिंदे का छेत्र है ना इजर रामायन सुंदरकान इन कारियों का प्रचलन बहुत जादा है है सभी जगए है लेकिन इस छेत्र में जादा है संतुरिदय नवनीत समाना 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 कहा कभी न पर कहाए न जाना कहा कभी न पर कहाए न जाना कहा कभी न पर कहाए न जाना तुलसिदाजी महराज कहते हैं संत रदय नवनीत समाना साधूं का रदय महात्माओं का रदय नवनीत मतलब होता है मक्खन के समान होता है तो उधर से महात्मा जी आए और आत्म देव जी महराज को दुखी देख करके इनके पास गए और पूँच पड़े कि अरे ब्रहमर देवता बड़े दुखी नजर आते हो देखने में तो बड़े दिब लगते हो दिब शुरूपदारी भी लगते हो तुमारे पास तो सब कुछ है अच्छे खासे खाते पीते परिवार से लग रहे हो फिर रो क्यों रहे हो परिशान क्यों हो दुखी क्यों हो तो आत्म देव जी महराज कहते हैं रहने तो महराज आपके बस की बात नहीं महात्मा जी कहते हैं अच्छा हमारे बस की बात नहीं कौन सी ऐसी बात है अरे बोले वो सादों महात्माओं के बसकी बात नहीं हटाओ रहे नहीं अरे बोले बरामर देवता अपनी समस्या हमें बताओ तो सही जब पूँच लिये हैं तो बताई दो कहते हैं महाराज आप हमें ठीक पहचाने हमारे पास भगवान का दिया सब कुछ है लेकिन एक बात का ही हमें बड़ा कस्त है क्या बोले हमारे कोई संतान नहीं है अब महात्माओं जी बोले अरे वहीया कहां तुम भर परिवार के मौह ममता में पढ़ रहे हो पुत्र के मौह ममता में पढ़ रहे हो इतना सब कुछ होने के बाद भी पुत्र के लिए आप इतने परिशान हो रहे हो इतने दुखी हो रहे हो अच्छा ये बताओ पुत्र तुम्हें मिल भी जाए तो इसकी क्या गारंटी है युगहे पुत्र तुमारी सेवा करेगा तुमारी रक्षा करेगा तुमारा ध्यान रखेगा कुछ कहा जा सकता है कुछ नहीं कहा जा सकता कोई गारंटी नहीं है कि फुत्र पाकर के तुम खुश ही हो जाओगे हो सकता है अभी कम समस्या हो बाद में और समस्या बढ़ जाए तो इसलिए देखो ब्रामर देवता हमारी मानों तो हम तो यही कहते हैं कि जितनी प्रीती तुमारी तुमारे घर परिवारिक जनों में है हुत्र बंधु बांधवों में है तो उतनी ही प्रीती भगवान श्री नारायन की चरण कमलों में यदी हो जाए तो तुमारा बेडा पार हो जाएगा झाल झाल